कश्मीर मुद्धे पर दुनिया भर के देशों से समर्थन मांगने वाले पाकिस्तानी प्रुधानमंत्री इम्रान खान का किसी भी देश ने साथ देने से इंकार कर दिया तो अब इम्रान खान जिहाद और आतंकवाद की रास्ते पर चल पड़े हैं। जिन आतंक्यों को इम्रान खान सालों से पाल पोस रहे थे वो भी अब इम्रान खान के विश्वस्तर पर समर्थन जुटाने में नाकाम होने के बाद भारत को गीदर भपकी देने लगे हैं। पाकिस्तान का असली जहरास सामने आने पर American Army के रिटायर्ड करनल लॉरेंस सेलिन ने इमरान खान को जम करना ताड़ा है अपने सैने का रिकाल में अफगानिस्तान, इराक, वेस्ट अफरिका जैसे क्षेत्रों में काम कर चुके लॉरेंस सेलिन पाकिस्तान की चालबाजियां अच्छी तरह समझते हैं वो ये भी जानते हैं कि भारत की खिलाफ पाकिस्तान आतंकवात का रास्ता अपनाता रहा है इसलिए 27 सितंबर को United Nation General Assembly में पियम इमरान खान के कश्मीर पर भाशन देने से पहले जब जमाते इसलामी के अध्यक्ष हभीब और रह्मान अफाकी ने कहा कि हम सभी लोग United Nation का इंतजार कर रहे हैं ये देखने के लिए कि क्या दुनिया हमारी मदद कर सकती है नहीं तो हम LOC की सीमा तोड़ने की कोशिश करेंगे हम लोगों को भावनात्मक और सामोहिक रूप से 27 सितंबर को लड़ने के लिए तैयार कर रहे हैं तो उसके इस बयान पर लॉरेंस सेलिन ने कहा वैश्विक समुदाय को इसे पहचानना चाहिए कि ये क्या है जाहिर है पाकिस्तान भारत पर दबाव बनाने और सायुद राष्ट्र को पाकिस्तान के ओर से दखल देने के लिए मनाने के अभियान के तहट नियंतरन रेखा के साथ टकराव और संभावित हिंसा को उखसा रहा है अमेरिकी आर्मी वेटरन लौरेंस सेलिन ने इमरान खान को आतंकी हाफिस साइथ के मुद्धे पर भी लताड़ा था दरसल वेश्विक आतंकी और मुंबई हमले का मास्टरमाई हाफिस साइथ को रहत के लिए पाकिस्तान ने संयूकतुराश्ट्र का दर्वाजा खटकटाया है मासे खर्च के लिए पाकिस्तान ने हाफिस साइद को अपने बैंक खाते का प्रयोग करने की इजासत मांगी थी जिसके बाद संयुक्त राष्ट्र की समिती ने गुरुवार को आतंकी हाफिस साइद को अपने खाते का प्रयोग करने की इजासत दे दी है हाफिस साइद को मिली रहत के पीछे पीएम इमरान खान का ही हाथ था उनके इस कदम पर लॉरेंस सेलिन ने फानाइंशिल आक्शन टास्क फोर्स को आगहा करते हुए कहा कि हाफिस साइद को वैद बनाने के लिए पाकिस्तान का पहला कदम उसे अंतर राष्ट्रे आतंकवादियों की सैयुक्त राष्ट्र के सूची से हटा दिया और भारत के खिलाफ हमले जारी रखने के लिए और उसके आतंकवादी समों को मुक्त कर दिया गया FATF को इस आतंकवादी को वित्ट पोशन से मुक्त करने के पाकिस्तान के प्रयास पर ध्यान देना चाहिए आतंकवादी हाफिस साइद के शुप चिन तक पाकिस्तान ने एक अदम तब उठाया है जब वो सारी दुनिया में धिनोरा पीट रहा है कि वो आतंकवाद के खिलाफ कड़े कदम उठा रहा है मई में पाकिस्तान के आतंकवाद रोधी विभाग ने हाफिस साइद और जमातु दावा के शीर्ष नेताओं पर आतंकी वित्तु पोशन के आरोपों के तहत मामला दर्श किया था अधिकारियों ने साइद को गिरफतार भी कर लिया था लेकिन ये पूरे दुनिया जानती है कि ये पाकिस्तान का महस दिखावा था अंतराश्ट्रिय मोर्चे पर कश्मीर मसले पर फेल हुए इमरान खान अब आतंकवादियों के जरिये भारत को अस्थिर करना चाहते है उनके इस कदम ने पूरी दुनिया के सामने पाकिस्तान का चेहरा एक बार फिर बेनकाप कर दिया है My sense is, big countries—perhaps more than big countries, maybe all countries today—won't have common score sheets. I think everybody would have their own lyrics and their own tunes, but there would be notes that they would strike together and occasionally it would be cacophonic and sometimes seem like an orchestra but ... So you're a composer. Tell me how you would write the score. को kuता अमाव ही, ह course. I think we are moving to a tedious of convergence, where a lot of it would be situational, a lot of it would be issue-based, lot of it would be regional, म 느낌 agree in the indo pacific, but we may not agree, in the Gulf. So I do think we are looking at much more complicated, . बन्रेचिय के रहेति Hehितल औरॉछेसित तोसे और हिए राप सकते हुगती। , आर सोकत्वत्स, अरिछोन यूरी और अईले, और भी यॉी नवह I have a common unified position. I don't think we are anymore into the unified position's world. I think we've just moved away from that. So, there would be, you know, where the Quad is concerned, right now, till now the Quad's been largely at the official level. We are exploring how to raise it beyond that. Now, the Quad's largely been discussing maritime security, connectivity. क्र during theาน, थे जवे जवे था काल उन cycl was घृब टूराई प्रीप अजू की ज़ुर्टी है पार्टार This is a फ्री च्रीप सो wr़ा इंपारियर चानी उ़स एकापनी उट खशें पो really MORचा कामरा से का編से कीुछ आऑर से तेस उखरेंगे ऑ्रीप के बैजू very different positions so it would very much dependent on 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 the issue and the partner concern that brings us to the elephant in the room China country next door to you you've spent a bit of time there let me start by opening it up on what the government of India has done most recently on Kashmir this is a significant decision from Delhi perhaps you could explain to our gathering here what is the Indian government seeking to achieve how do you think both Pakistan and China are responding and where to from here the one sentence answer to that is read today's Financial Times it has an op-ed by me and don't look at the picture okay so that's my one sentence answer but I'll give you the longer answer they always choose photographs to make the subject feel uncomfortable apparently that's those are well-developed skills that's right so all I'd say Jai is get used to it so the you know you have to sort of walk back a bit on Kashmir look the first point which people should appreciate is that the provision in the Constitution which gave Kashmir the different status was a temporary provision now here's the funny thing you rarely read that in the international press and when I say it's a temporary provision don't take my word for it Google the Constitution of India it's written out there the word temporary is out there on the heading of the segment as well as the article in question now I think we all I know you're Australian but we agree on what the word temporary means it means something comes to an end after 70 years it came to an end and 70 years is a decent definition of the word temporary so what so so let me come to why it changed okay now what happened was at the time when Kashmir joined India as did about 560 other princely states Kashmir was unique one it was a border state two it was under attack as it was negotiating its accession from Pakistan so the sense in the constitution constituent assembly was that we need to you know cut them some slack give them some more different terms and give Indian constituent assembly if not in 47 48 yes right in which by the way the Kashmiri representatives joined it so the sense was that okay these guys are coming under different circumstances so let's give them a in a sense of different terms for alignment give them more time and space to do that now over so over a period of time what happened was the accession the integration of the state of Jammu and Kashmir with the rest of India proceeded much more gradually then did all the other princely states but and it came through a series of presidential orders which were provided for by this temporary provision so they were there are in the last 70 years about 54 of these presidential orders now in the 1990 around late 80s as the Afghan the Afghan the first Afghan war came to an end the we saw a spiking of terrorism in Kashmir cross-bothered terrorism people coming from across the line of control now they created a sort of intimidatory effect on the polity and so the the entire alignment process actually slowed down so if you actually track those presidential proclamations you get much more in the 50s 60s 70s 80s 80s then you do that out